Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर संतानवे है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरीज दिए जाते हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि जॉगिंग और खेलना करते हैं। जॉगिंग और खेलना क्या करते हैं हमारे शरीर में? सख्त मांसपेशियां करते हैं कि कुछ मांसपेशियों को मजबूत करते हैं कि सभी मांसपेशियों को मजबूत करते हैं कि मांसपेशियों को कमजोर करता करना है इसका काम। क्या काम है इसका दोस्तों जॉगिंग और खेलना का? तो ये क्या करते हैं? सभी मांसपेशियों को मजबूत करते हैं। ठीक है, हमारे शरीर की समस्त मांसपेशियों को दृढ़ता प्रदान करते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा यहाँ पे। ठीक है, और नियमित जॉगिंग करने से समस्त मांसपेशियों की दृढ़ता तो प्रदान करती ही है, बट नियमित जॉगिंग करने से कैंसर, डायबिटीज, ऑस्टियोपोरोसिस और उच्च रक्तचाप यानी हाई ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियों का खतरा नहीं रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भार के कौन से दो प्रमुख घटक हैं? तो दोस्तों प्रशिक्षण भार के दो प्रमुख घटक हैं, कौन कौन से? इंटेंसिटी एंड वॉल्यूम यानी कि तीव्रता और मात्रा। ठीक है, तीव्रता और मात्रा, ये दो घटक हैं भार के। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। दोस्तों जितना ही वॉल्यूम ज्यादा होगा तीव्रता उतना ही कम होगा, और जितना ही वॉल्यूम कम होगा उतना ही तीव्रता ज्यादा होगा। वॉल्यूम का मतलब होता है कि हम किसी कार्य को कितना समय तक किए, यानी जितना ही कम समय की क्रिया होगी, यानी जितना कम समय वॉल्यूम होगा उतना ही इंटेंसिटी यानी तीव्रता ज्यादा होगी, और जितना ही वॉल्यूम ज्यादा होगा यानी कार्य का समय ज्यादा होगा, तीव्रता यानी इंटेंसिटी उतना ही कम होगा। ठीक है, ये दोनों में व्युत्क्रमानुपाती हैं, एक दूसरे विपरीत काम करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इतिहास के दौरान राजपूत राजाओं और राजकुमारों को किसका बहुत शौक हुआ करता था? तो ये सब किसका शौक रखते थे? शिकार खेलने का। ठीक है, तो ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य से देखा जाए तो कहा जा सकता है कि राजपूत राजाओं और राजकुमारों को शिकार खेलने का बहुत शौक हुआ करता था। कई राजाओं की मृत्यु भी शिकार खेलने के दौरान हुई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक खिलाड़ी जिसका वजन 50 किग्रा है और दो घंटे का प्रशिक्षण लेता है तो उसे कितने भोजन की आवश्यकता होगी दोस्तों? तो इसको 5000 से 5500 कैलोरी की आवश्यकता होगी।
जैसा कि दोस्तों, एक लंबी दूरी की धावक के लिए औसतन कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है? पांच हजार से पचपन सौ कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जैसे कि दोस्तों, भोजन द्वारा मिलने वाली जो ऊर्जा होती है उस ऊर्जा की मूल्यवत्ता को ऊष्मा इकाइयों अर्थात कैलोरी या किलो कैलोरी के रूप में जाना जाता है। कैलोरी ऊर्जा की क्या है, ऊष्मा की क्या है, वह इकाई है, वह मात्रा है जो कि गर्म पानी को एक डिग्री सेंटीग्रेड गर्म करने के लिए आवश्यक होती है, उतना ही एक कैलोरी के बराबर होता है। जैसे कि दोस्तों, विभिन्न कार्य करने वाले व्यक्तियों को सामान्यतः कितनी कैलोरी आवश्यकता होती है? जैसे कि दोस्तों, यदि 24 घंटा कोई लेटा हुआ व्यक्ति है, खाली लेटे लेटे दिन बिता रहा है, कोई काम नहीं कर रहा है, तो उसको पर डे 1700 कैलोरी की आवश्यकता होती है। अगर कोई हल्का कार्य करने वाला व्यक्ति है तो उसको 2500 से 3000 कैलोरी की आवश्यकता होती है। कोई मध्यम कार्य करने वाला व्यक्ति है तो उसको 3000 से 3500 कैलोरी की चाहिए होता है, ठीक है। और कोई कठिन परिश्रम करने वाला व्यक्ति हो या एथलीट हो तो उसको 3500 से 6000 कैलोरी की आवश्यकता होती है। एंड जो अत्यंत कठोर कार्य करने वाला व्यक्ति हो तो उसे 8000 तक कैलोरी की आवश्यकता होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंबी दूरी के धावक के लिए कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है? तो लंबी दूरी की धावक या एथलीट के लिए कितना कैलोरी होता आवश्यकता होती है दोस्तों? 5000 से 5500 calorie. Option number B correct होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 24 से 48 घंटों में तीव्र गति से भार कम होना किस कारण से होता है दोस्तों? पानी की कमी से। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है दोस्तों। जैसा कि डोपिंग वाले वीडियो में मैं डिटेल में हर एक पार्ट को बताई हूँ दोस्तों, ये एक बार आप डोपिंग के बारे में सभी 3 4 5 वीडियो है उन सबको देख लेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे डोपिंग को। तो दोस्तों यहाँ पे क्या कहा है कि 24 से 48 घंटों में तीव्र गति से भार को कम होना किस कारण से होता है? पानी की कमी से। या किसी कैसे किया जाता है दोस्तों कि तीव्र गति से भार को कम, कम होना शरीर में पानी की कमी के कारण होता है। इसके लिए खिलाड़ी किसका प्रयोग करते हैं? ड्यूरेटिक्स का, ठीक है। इसके लिए खिलाड़ी ड्यूरेटिक्स का प्रयोग करते हैं। ज्ञातव्य है कि मानव शरीर का 60 से 70% भाग जल का बना होता है और ड्यूरेटिक्स क्या करता है, पानी में शरीर से पानी को निकाल देता है और भार एकदम से कम कर देता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी प्रक्रिया की धुरी सदैव समतल पर बनता है, तो समतल पर हमेशा समकोण बनता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के निम्नलिखित क्षेत्रों को कौन ऊपर और नीचे के भागों में विभाजित करता है? तो दोस्तों यह आप तल की बात कर रहा है, ठीक है, यानी प्लेन की बात कर रहा है। तो शरीर को ऊपर और नीचे भागों में कौन सा प्लेन यानी तल विभाजित करता है? ट्रांसवर्स यानी हॉरिजॉन्टल, ठीक है, ट्रांसवर्स यानी हॉरिजॉन्टल प्लेन जो होता है शरीर को ऊपर और नीचे भागों में बांटता है। जैसे कि दोस्तों प्लेन एंड एक्सिस यानी तल और धुरी दो होते हैं, प्लेन भी तीन होता है और एक्सिस भी तीन होता है। जैसे कि प्लेन और एक्सिस के वीडियोज में मैं डिटेल में बताई हूँ, उस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं किनसियोलॉजी एंड बायोमैकेनिक्स की Playlist में। तो दोस्तों जैसे कि तीन तल यानी तल यानी प्लेन होते हैं, कौन कौन? सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल। सेजिटल को लेटरल या मीडियल प्लेन भी बोला जाता है। और सेजिटल प्लेन क्या करता है, वो हमारे शरीर को दाएं और बाएं भागों में बांटता है और जो गति होती है इसमें आगे पीछे होती है, यानी इसमें फ्लेक्शन एक्सटेंशन मूवमेंट होता है। एंड जो फ्रंटल प्लेन होता है उसको क्रोनल या एंटीरियर और पोस्टीरियर प्लेन कहते हैं। यह हमारे शरीर को आगे और पीछे बांटता है और जो गति होती है दाएं बाएं होती है, यानी एबडक्शन एडक्शन मूवमेंट होता है, ठीक है। एंड जो हॉरिजॉन्टल प्लेन होता है जिसे ट्रांसवर्स प्लेन भी बोला जाता है, यह शरीर को ऊपर और नीचे बांटता है, ठीक है। और गति जो है, गति भी ऊपर नीचे होती है, यानी कि सभी घूर्णन व चक्रीय गति यानी कि रोटेशन एंड एलिवेशन जितने भी गतियां होती हैं वह हॉरिजॉन्टल प्लेन में होती है, जैसे डिप्रेशन, रिट्रैक्शन, प्रोट्रैक्शन, ठीक है, supination, pronation, inward outward rotation, eversion, inversion, circumduction. जैसे कि दोस्तों कहा जाता जाता है कि जिस बिंदु पर तीनों प्लेन मिलते हैं उसे सीजी पॉइंट यानी सेंट्रल ऑफ ग्रेविटी पॉइंट या कार्डिनल पॉइंट कहते हैं, ठीक है। तो ये तो हम जाने तीनों प्लेन के बारे में दोस्तों। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है कि शरीर के निम्नलिखित क्षेत्रों को कौन ऊपर और नीचे भागों में बांटता है, तो ट्रांसवर्स प्लेन यानी horizontal plane, option number A यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खेल कूद विस्थापन में कौन सा लीवर अधिक प्रभावित होता है?
ठीक है दोस्तों, हमारे शरीर में खेलकूद विस्थापन में सबसे अधिक कौन सा लीवर यानी कि उत्तोलक प्रभावित होता है? तो तृतीय दर्जे का लीवर, ठीक है, तृतीय दर्जे का लीवर, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। जैसे कि दोस्तों उत्तोलक जो है तीन प्रकार के होते हैं। जैसे कि उत्तोलक कहते किसे हैं? जैसे कि दोस्तों उत्तोलक एक सख्त डंडा होता है जो किसी कार्य को आसानी से करने में सहायता करता है, जो एक शिखर, जो एक स्थिर बिंदु के चारों ओर घूमता है। ठीक है, जैसे आप तराजू देखे होंगे, वो एक स्थिर बिंदु के चारों तरफ घूमता है। जैसे कि दोस्तों सामान्य रूप से कम बल लगाकर अधिक कार्य करने की जो क्षमता होती है उसी को हम उत्तोलक कहते हैं। दोस्तों जो हमारे शरीर में जो लंबी हड्डियां होती हैं वह उत्तोलक का कार्य करती हैं। ठीक है, हमारे शरीर में लंबी हड्डियां किसका कार्य करती हैं? उत्तोलक का कार्य करती हैं। यानी हमारे शरीर में जितने भी मूवमेंट होते हैं वह सब लीवर के द्वारा ही होते हैं, यानी कि उत्तोलक के द्वारा ही होते हैं जितने भी मूवमेंट होते हैं। इसलिए हमारा शरीर एक लीवर के रूप में कार्य करता है, जिसमें जो हमारे ज्वाइंट्स होते हैं शरीर के, वो एक्सिस यानी फलक्रम का कार्य करते हैं। वो हमारे शरीर के जो अंग होते हैं, अंग का भार होता है, वो वेट या प्रतिरोध यानी रेसिस्टेंस का कार्य करते हैं। और हमारे शरीर में जो मांसपेशियां होती हैं वो बल लगाने यानी फोर्स का कार्य करती हैं। ठीक है, तो उत्तोलक में तीन भुजाएं होती हैं, एक्सिस, रेसिस्टेंस एंड फोर्स, यानी बल भुजा, भार भुजा और एक्सिस यानी अक्ष। ठीक है, तो दोस्तों जैसे कि उत्तोलक तीन प्रकार के होते हैं, जैसे कि प्रथम प्रकार के उत्तोलक को संतुलन का लीवर कहते हैं। जैसे कि दोस्तों इसका ट्रिक है एफ ए आर, ठीक है, F A R, F A R के नीचे आप 312 लिख दीजिए। तो 312 जब लिखेंगे तो एफ के नीचे तीन आएगा, ए के नीचे एक आएगा और आर के नीचे दो आएगा। तो यहाँ पे एक यहाँ पे आ रहा है, यानी कि प्रथम प्रकार के उत्तोलक में बीच में ए आएगा, यानी कि एक्सिस, यानी प्रथम प्रकार के उत्तोलन में एक्सिस जो होगा वो फोर्स और रेसिस्टेंस यानी भार के बीच में होगा। और दूसरा पे क्या आ रहा है, आर, यानी द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में जो बीच में रेसिस्टेंस यानी भार आएगा, यानी फोर्स और एक्सिस के बीच में रेसिस्टेंस यानी भार आएगा, जिसे द्वितीय प्रकार के उत्तोलक को बल का लीवर कहते हैं। और तीसरे प्रकार के उत्तोलक में क्या आएगा, तीन के ऊपर क्या है, यफ है, यानी यफ यानी फोर्स, यानी तीसरे प्रकार के उत्तोलक में बीच में फोर्स आएगा, यानी कि जो फोर्स होगा एक्सिस और रेसिस्टेंस के बीच में होगा। ठीक है, तो तीसरे प्रकार के उत्तोलक को गति का लीवर कहते हैं। ठीक है, तो दोस्तों जैसे कि प्रथम प्रकार के उत्तोलक में एक्सिस बीच में होता है फोर्स और रेसिस्टेंस के। ठीक है, इसमें आपका तराजू, कैंची, प्लास, शीशा झूला जिसे बच्चों का झूला कहते हैं, नाव चलाने का चप्पू हो गया, बैठकर डंबल करना, हाथों से लेयर्स को दबाना। जैसे दोस्तों हमारे शरीर में एग्जाम्पल है प्रथम प्रकार के उत्तोलक हमारे शरीर में एग्जाम्पल है एक्सटेंशन ऑफ फोर आर्म, यानी कि हमारे फोर आर्म का एक्सटेंशन यानी विस्तारण जो होता है वो हमारा प्रथम प्रकार के उत्तोलक में आता है। जैसे कि और एंड एंकल फ्लेक्शन, ठीक है, फोर आर्म फोर आर्म यानी अग्रबाहु का विस्तारण, fore arm extension and ankle flexion, ये दोनों आते हैं। एंड सिर का आगे और पीछे झुकना और वॉलीबॉल में स्मैश करना, ये प्रथम प्रकार के उत्तोलक में आते हैं। ठीक है, जैसे कि एक्सटेंशन ऑफ फोर आर्म यानी कि फोर आर्म का एक्सटेंशन, अग्रबाहु का जो एक्सटेंशन होता है, इसमें एल्बो ज्वाइंट जो होता है वो एक्सिस का कार्य करता है। जो ट्राइसेप्स मसल्स होता है वो बल का कार्य करता है। जो फोर आर्म होता है यानी अग्रबाहु होता है वो प्रतिरोध यानी भार का कार्य करता है। ठीक है, उसी तरह दोस्तों एंकल फ्लेक्शन में यानी जो हमारा पैर का एंकल फ्लेक्शन होता है उसमें एंकल ज्वाइंट एक्सिस का कार्य करता है एंड टिबियल मसल्स फोर्स लगाने का कार्य करता है एंड पैर के पंजे जो है वो रेसिस्टेंट यानी भार का या प्रतिरोध का काम करते हैं। दोस्तों द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में क्या होता है, उसे बल का लीवर कहते हैं। इसमें रेसिस्टेंस यानी भार, फोर्स और एक्सिस के बीच में होता है। ठीक है, और इसमें एग्जाम्पल होता है सरौता, कूड़ा उठाने वाली मशीन, नींबू निचोड़ने की मशीन, कागज में सुराख करने वाली मशीन, कब्जे पर घूमता हुआ दरवाजा। हमारे बॉडी में इसका द्वितीय प्रकार के उत्तोलक का एग्जाम्पल है प्लांटर फ्लेक्शन यानी कि पंजों की ऊपर की ओर उठना, प्लांटर फ्लेक्शन। तो प्लांटर फ्लेक्शन जिसे कि पंजों को ऊपर की ओर उठना, हमारे जो पैर के पंजे हैं, तो इसमें टखने का जो एक्सिस का काम कर रहा है, पास की पेशी बल यानी फोर्स लगाने का कार्य कर रहा है, हमारी जो एड़ी है वो रेसिस्टेंस यानी भार का कार्य कर रहा है। एंड और एग्जाम्पल है दोस्तों जैसे कि पुशअप करना, ठीक है, पुशअप लगाने की स्थिति, जबड़े का खुलना बंद होना, ठीक है, एंड बास्केटबॉल या वॉलीबॉल में पंजे से जंप लेना, ये सभी एग्जाम्पल है द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में। एंड दोस्तों जैसे कि हम बास्केटबॉल या वॉलीबॉल में पंजे से जंप ले रहे हैं तो इसमें उंगलियां, हमारे पैर की जो उंगलियां हैं एक्सिस का काम कर रही हैं। जो हमारे काफ मसल्स है जिसे गैस्ट्रोनोमियस मसल भी बोला जाता है, उसे वो फोर्स का काम कर रही है। हमारी एड़ी जो है रेसिस्टेंस यानी भार का काम कर रही है। एंड तृतीय प्रकार के उत्तोलक में जो होता है, जो हमारा फोर्स होता है, बल होता है, वो बीच में होता है एक्सिस एंड रेसिस्टेंस के, और इसको गति का उत्तोलक कहते हैं। और इसमें जो एग्जाम्पल है नाव चलाना, बेलचे से मिट्टी उठाना। हमारे बॉडी में इसका एग्जाम्पल है आर्म फ्लेक्शन यानी कि हाथ का मोड़ना। इसमें हमारा आर्म फ्लेक्शन में हमारा जो एल्बो ज्वाइंट होता है वो एक्सिस का काम करता है। जो रेडियस मस, रेडियस ट्यूबरोसिटी मसल्स होती है वो फोर्स का काम करती है। एंड जो अग्रबाहु होता है वो प्रतिरोध यानी भार का या रेसिस्टेंस का कार्य करती है। एंड दोस्तों थाई फ्लेक्शन, हेमस्ट्रिंग कर्ल, घुटने का मुड़ना, सीटअप, हाथ को ऊपर उठाना, ये सभी एग्जाम्पल्स हमारे बॉडी में तृतीय प्रकार के उत्तोलक में। और हमारे शरीर में सबसे ज्यादा तृतीय प्रकार का उत्तोलक पाया जाता है। और हमारे शरीर की लंबी हड्डियां जो होती हैं वो उत्तोलक का कार्य करती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, तैराक शरीर की ऊष्मा को पानी में इस प्रक्रिया के तहत छोड़ता है। तो तैराक अपने शरीर को पानी में, शरीर की ऊष्मा को पानी में किस प्रक्रिया के तहत छोड़ता है? तो यह छोड़ता है कंडक्शन यानी कि चालन प्रक्रिया के द्वारा। कंडक्शन यानी चालन प्रक्रिया के द्वारा, यानी कि तैराक, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। यानी कि तैराक यानी जो स्विमर होता है शरीर की ऊष्मा को पानी में चालन यानी कंडक्शन प्रक्रिया के तहत छोड़ता है। चालन ऊष्मा संचरण की वह विधि होती है जिसमें ऊष्मा है, ऊष्मा जो है एक कण से दूसरे कण में होती हुई एक स्थान से दूसरे स्थान को जाती है, जबकि कण जो होता है अपना स्थान नहीं छोड़ता है, कण अपने स्थान पर होता है, उस कण से ऊष्मा एक कण से दूसरे कण से होता हुआ एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाती है। इसी को चालन या कंडक्शन कहते हैं, ऊष्मा का चालन या कंडक्शन कहते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों कि कुश्ती में विरोधी को ऊपर उठाना न्यूटन के किस गति नियम का उदाहरण है? तो कुश्ती में विरोधी को ऊपर उठाना न्यूटन के किस गति नियम का उदाहरण है? जड़ता का नियम, यानी न्यूटन के प्रथम नियम का उदाहरण है जड़ता का नियम, ठीक है। जड़ता का नियम क्या करता है कि कोई भी वस्तु यदि स्थिर अवस्था में है तो वह स्थिर अवस्था में ही रहेगी, और वह गति कर रही है तो गति करती ही रहेगी। कब तक? जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल कार्य न करे या बाह्य बल न लगाया जाए, ठीक है। तो दोस्तों न्यूटन ने कितने नियम दिए हैं? तो न्यूटन ने तीन नियम दिए हैं, जिसे जड़ता का नियम प्रथम नियम, त्वरण का नियम द्वितीय नियम, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम तृतीय नियम, यानी तीन नियम दिए हैं। नेक्स्ट है व्यक्तिगत भिन्नता का कारण है। दोस्तों ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, व्यक्तिगत भिन्नता का क्या कारण है? तो वंशानुक्रम वातावरण इसके मेन कारण है। तो दोस्तों व्यक्तिगत भिन्नता का कारण क्या है? वंश व वातावरण के कारण। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। जैसे कि दोस्तों मुख्यतः व्यक्तिगत भिन्नता मुख्यतः वंश एवं वातावरण के कारण होता है। यह भिन्नता व्यक्ति के रूप, रंग, स्वभाव, व्यवहार तथा गुणों के रूप में परिलक्षित होती है। शरीर विज्ञान की दृष्टि से सभी व्यक्तियों की रचना लगभग एक समान होती है, परंतु मनोवैज्ञानिक दृष्टि से दो व्यक्ति समान नहीं होते हैं। व्यक्तित्व की भिन्नता का कारण केवल अनुवांशिकता एवं पर्यावरण ही नहीं, बल्कि उसकी सृजनात्मक शक्ति भी होती है, जो व्यक्तित्व के निर्माण में सहायक होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें हमारी भावनात्मक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक खुशहाली शामिल है। हम जैसे जैसे जिंदगी का सामना करते हैं, ये हमारी सोच, भावना और क्रिया को प्रभावित करता है। यह किसके रूप में जाना जाता है? तो यह मानसिक स्वास्थ्य के रूप में जाना जाता है, ठीक है। यह मानसिक स्वास्थ्य के रूप में जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा खेल का आंतरिक पुरस्कार है? तो खेल का आंतरिक पुरस्कार कौन है? आत्मसम्मान, यानी कि सेल्फ एस्टीम हमारा आंतरिक पुरस्कार है खेल का। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों इसमें जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं सभी वेरी इंपॉर्टेंट है, सभी को समझना आपको बहुत ही जरूरी है। दोस्तों डेली बेसिस पे प्रिपरेशन करते रहिए, एक दिन में प्रिपरेशन होगा नहीं। और क्वेश्चंस को समझते हुए आगे चलिए दोस्तों, क्या कह रहा है रटने से कभी जिंदगी में कुछ भी याद नहीं होगा, तो समझते हुए चलिए। एंड दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।